Hello everyone, welcome to K R success shot. K R success shot में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो UP triple S Stenographer के interview की प्रिपरेशन में करा रही हूँ और साथ ही साथ Lower2 का भी जो interview आपका होगा आगे, उसके लिए भी ये प्रिपरेशन है। तो सभी बच्चों से जो कि Lower2 के हैं उनसे ये कहना है कि आप लोग भी जो है Stenographer से रिलेटेड जितने भी interview के वीडियोस पड़े हुए हैं आप उसे देख सकते हैं। तो UPSSSC Stenographer के कुछ इंटरव्यूज़ हो चुके हैं, कुछ अभी आगे होने वाले हैं आने वाले हफ्ते में। तो उनके लिए आज मैं लेके आई हूँ राज्य, केंद्र शासित प्रदेश और उनकी राजधानियाँ, प्लस साथ में है कुछ करंट अफेयर्स जो कि अभी पिछले दो दिनों के हैं। तो चलिए देख लेते हैं हम लोग आज का वीडियो। तो सबसे पहला क्वेश्चन है कि भारत में राष्ट्रीय कैंसर जागरूकता दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है। ध्यान रखिएगा, क्वेश्चन को पहले सुनिएगा। राष्ट्रीय कैंसर जागरूकता दिवस पूछा गया है तो ये मनाया जाता है सेवेंथ ऑफ नवंबर को, ठीक है। ये कब मनाया जाता है? ये मनाया जाता है सेवेंथ ऑफ नवंबर को। अगर पूछा जाए कि वर्ल्ड कैंसर डे कब सेलिब्रेट किया जाता है तो वर्ल्ड कैंसर डे सेलिब्रेट किया जाता है फोर्थ ऑफ फेब को, ध्यान रखिएगा इसको, ठीक है। चार फरवरी को जो है मनाया जाता है क्या चीज़? वर्ल्ड कैंसर डे, ठीक है। और यहाँ पे बात की गई थी आपकी कि राष्ट्रीय कैंसर जागरूकता दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है, तो ये मनाया जाता है सेवेंथ ऑफ नवंबर को। नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हॉकी इंडिया का निर्विरोध अध्यक्ष किसे चुना गया है? तो हॉकी इंडिया का निर्विरोध अध्यक्ष चुना गया है ज्ञानेंद्रो निंगोबम को, ठीक है। ज्ञानेंद्रो निंगोबम, देखिए कैसे लिखेंगे इसे, ज्ञानेंद्रो, ठीक है, निंगोबम, और ये मणिपुर के हैं, ठीक है, निंगोबम ये मणिपुर के हैं। तो ध्यान रखिएगा, हॉकी इंडिया का निर्विरोध अध्यक्ष चुना गया है मणिपुर के ज्ञानेंद्रो निंगोबम को। नेक्स्ट, ओडिशा के पारादीप तट पर दो दिनों तक चलने वाला संयुक्त तटीय सुरक्षा अभ्यास आरंभ हुआ है, ठीक है। ओडिशा के पारादीप तट पर दो दिनों तक चलने वाला तटीय सुरक्षा अभ्यास आरंभ हुआ है, उसका नाम बताना है, तो उसका नाम है सागर कवच, ठीक है। पारादीप कोस्ट ओडिशा में हुआ है ये, तो नाम क्या है उसका? नाम है सागर कवच। अगर हिंदी में लिखना चाहें तो इजीली आप लिख सकते हैं सागर कवच, ठीक है। इंग्लिश में लिखना चाहें तो भी लिख सकते हैं इसको आराम से, सागर कवच। तो ये है आपका सागर कवच। नेक्स्ट, चौथा क्वेश्चन है कि भारत संवाद की फोर्थवीं उच्च स्तरीय बैठक की मेजबानी ओपेक सचिवालय ने की है, तो भारत की ओर से इस बैठक में किसने हिस्सा लिया है? तो भारत की तरफ से इस बैठक में हिस्सा लिया है Indian minister of petroleum and natural gas and minister of steel. कौन है आपको मालूम चल गया होगा, जी है, ये है श्री धर्मेंद्र प्रधान जी, ठीक है, ये है श्री धर्मेंद्र प्रधान जी, तो ध्यान रखिएगा आप लोग।
तो श्री धर्मेंद्र प्रधान जी ने हिस्सा लिया हुआ है इसमें और ये किस पद पर कार्यरत हैं? तो ये आपके हैं Indian Minister of Petroleum and Natural Gas and Minister of Steel. ध्यान रखिएगा, Indian Minister of Petroleum and Natural Gas and Minister of Steel. Fifth question है हमारा कि भारतीय विमानपत्तन प्राधिकरण ने इलेक्ट्रिक वाहनों के उपयोग को बढ़ावा देने और एएआई के द्वारा प्रबंधित और संचालित हवाई अड्डों पर सौर ऊर्जा संयंत्रों की स्थापना के लिए किसके साथ समझौते ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया है? तो ये किया गया है आपका एनटीपीसी विद्युत व्यापार निगम लिमिटेड। ठीक है, हिंदी में लिखना चाहें तो हिंदी में लिख लें, नहीं तो मैं इंग्लिश में लिख दे रही हूँ, जगह कम थोड़ा सा यहाँ पे। तो ये है आपका एनटीपीसी विद्युत व्यापार निगम लिमिटेड। ठीक है, विद्युत व्यापार निगम लिमिटेड, ध्यान रखिएगा एनटीपीसी विद्युत व्यापार निगम लिमिटेड। नेक्स्ट, अंडमान और निकोबार कमांड एएनसी के निकोबार ग्रुप ऑफ आइलैंड्स के टेरसा आइलैंड में तीन दिवसीय tri service compact exercise code का नाम क्या है जिसका अभी हाल ही में आयोजन किया गया है? तो उसका नाम है बुल स्ट्राइक। उसका नाम है बुल स्ट्राइक। ये कहाँ पे जो है आयोजित किया गया है? ये जो है अंडमान और निकोबार कमांड है निकोबार ग्रुप ऑफ आइलैंड्स के टेरसा आइलैंड में, ठीक है ना, टेरसा आइलैंड में ध्यान रखिएगा। तीन दिवसीय ट्राई सर्विस कॉम्बैक्ट एक्सरसाइज जिसका नाम है बुल स्ट्राइक का आयोजन किया है। नेक्स्ट है कि virtual globe investor round table VGIR 2020 का आयोजन किसके या किसके द्वारा किया गया है? तो ये जो है तो ये किया गया है national investment and infrastructure fund and सूचना तथा प्रसारण मंत्रालय के द्वारा। ठीक है, नेक्स्ट और आखिरी प्रश्न है हमारा आज का, इटली के प्रधानमंत्री कौन है? तो इटली के प्रधानमंत्री हैं ग्यूसेप कोंटे। ठीक है, ग्यूसेप कोंटे, तो इसको ध्यान देना है आपको, ग्यूसेप कोंटे हैं इटली के पीएम। नेक्स्ट हम देख लेते हैं, नेक्स्ट हम लोग देख लेते हैं राज्य, केंद्र शासित प्रदेश और उनकी राजधानियाँ। तो काउंटिंग आप करते चलिएगा, मैं बताते जा रही हूँ आपको, बताइएगा आप फिर लास्ट में कि कितने स्टेट्स और कितने हम लोग के यहाँ जो है वो यूनियन टेरिटरीज हैं हमारी इंडिया में। बात करते हैं पहले हम आंध्र प्रदेश की राजधानी हैदराबाद। तो जैसा कि आपको पता है कि आंध्र प्रदेश और तेलंगाना की जो है दस वर्षों तक की संयुक्त राजधानी जो है वो हैदराबाद रखी गई थी, लेकिन जो है इसकी प्रस्तावित राजधानी जो है वो है अमरावती। और कहना एक चीज़ और चाहूँगी कि यहाँ पे आंध्र प्रदेश की जो है, आंध्र प्रदेश एक ऐसा राज्य है जिसकी तीन तीन राजधानियाँ हैं। बताती हूँ कौन कौन से। जैसा कि आप देख सकते हैं, it is the only state with the three capitals, the largest city and the commercial hub of the state Visakhapatnam being the executive capital. That means कि विशाखापट्टनम जो है इसका एक एग्जीक्यूटिव कैपिटल है, वाइल अमरावती इसकी एक लेजिस्लेटिव कैपिटल है। और बात करें कर्नूल की तो कर्नूल जो है इसका जुडिशियल कैपिटल है, ठीक है ना, जुडिशियल कैपिटल है कर्नूल। अमरावती है इसकी लेजिस्लेटिव कैपिटल। और बात करते हैं विशाखापट्टनम की तो ये इसका एक एग्जीक्यूटिव कैपिटल है। तो आप कह सकते हैं कि ये सिर्फ एक ऐसा इकलौता स्टेट है जिसके तीन तीन कैपिटल्स हैं। नेक्स्ट बात करते हैं अरुणाचल प्रदेश की, जो आप देख सकते हैं अरुणाचल प्रदेश ईटानगर। असम की बात करें तो दिसपुर, बिहार, पटना, छत्तीसगढ़, रायपुर, गोवा, पणजी, गुजरात, गांधीनगर, हरियाणा, चंडीगढ़, हिमाचल प्रदेश, शिमला, झारखंड, रांची, कर्नाटक, बेंगलुरु, पहले ये बेंगलोर हुआ करता था, केरल, तिरुवनंतपुरम, मध्य प्रदेश, भोपाल, महाराष्ट्र, मुंबई, मणिपुर, इम्फाल, मेघालय, शिलोंग, मिजोरम, आइजोल, नागालैंड, कोहिमा, उड़ीसा, भुवनेश्वर, पंजाब, चंडीगढ़, राजस्थान, जयपुर, सिक्किम, गैंगटोक, तमिलनाडु, चेन्नई, तेलंगाना, हैदराबाद, त्रिपुरा, अगरतला, उत्तर प्रदेश, लखनऊ, उत्तराखंड। देहरादून राजधानी होती है इसकी शीत ऋतु में और गैरसैंण होती है ग्रीष्म ऋतु में। ध्यान रखेंगे उत्तराखंड की भी दो राजधानियां हैं, शीत और ग्रीष्म दोनों की अलग अलग। पश्चिम बंगाल, कोलकाता। और इसके बाद से अब हम देखेंगे केंद्र शासित प्रदेश, यानी कि ये क्लियर हो चुका है कि यहाँ पे हमारे भारत में 28 राज्य हैं वर्तमान में। नेक्स्ट है अंडमान व निकोबार द्वीप समूह, इसका जो है कैपिटल है वो पोर्ट ब्लेयर, चंडीगढ़ का चंडीगढ़ ही है, दादरा और नगर हवेली का दमन, दिल्ली का नई दिल्ली, लक्षद्वीप का कवरत्ती, पौंडीचेरी का पौंडीचेरी, जम्मू कश्मीर का श्रीनगर ग्रीष्मकालीन है और जम्मू है शीतकालीन। ये पहले से था, बस डिफरेंस ये हो गया है कि जम्मू कश्मीर अब आपका यूनियन टेरिटरीज में आ रहा है। लद्दाख का लेह, तो ये भी आप काउंट कर लें कितने हो गए। देखिए तीन यहाँ है, दो पाँच यहाँ से हो गए और तीन यहाँ से हो गए, यानी कि आठ, यानी कि यूनियन टेरिटरीज भी एट है, ठीक है। यूनियन टेरिटरीज आपकी एट है और जो आपके स्टेट्स हैं वो है ट्वेंटी एट, यानी कि इस समय वर्तमान में twenty eight states and eight union territories हैं इंडिया में। सो आई होप गाइस कि आपको वीडियो बहुत ज़्यादा पसंद आया होगा। वीडियो बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल है भी इंटरव्यू के पर्पज़ से, तो करंट के साथ साथ बाकी चीज़ों को भी ध्यान में देते चलिए, ठीक है ना। और करंट ज़रूर से पढ़ते चलिए क्योंकि करंट से जो है क्वेश्चंस भी उठ रहे हैं, आपने देखा होगा जैसा कि मैंने बताया है। तो आई होप गाइस कि वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक शेयर कर दें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में। Take care and bye.